एक तो जो भी हम बिजनेस लेटर लिखते हैं या फिर व्यवहारिक पत्र जो लिखते हैं उसकी भाषा स्पष्ट होना, क्लियर होना जो है बहुत ही जरूरी है। व्यापारिक पत्र लिखते समय बड़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। तो एक अच्छे वाणिज्य या व्यापारिक पत्र में निम्नलिखित गुण होना आवश्यक है। संक्षिप्त भी होना चाहिए, उसके साथ साथ अपने आप में पूर्ण होना चाहिए। अपूर्णता अगर उसमें होगी तो व्यवहार में अनावश्यक क्या है पर समय तथा धन व्यय हो सकता है। नमस्कार, मैं हूं Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college Mysore. आज हम MYSORE UNIVERSITY के फर्स्ट Semester B.CA के HINDI पाठ्यक्रम से व्यावसायिक पत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। PATHR VYAVAHAR के पहले के सेशन में हमने देखा था कि PATHR VYAVAHAR मतलब क्या है और क्या है, अच्छे पत्र लिखने के लिए कौन-कौन से गुण की आवश्यकता जो है होनी चाहिए, उसके साथ-साथ अच्छे पत्र जो है वह कैसे जो है लिखना चाहिए, फिर पत्रों के प्रकार के बारे में हमने जानकारी प्राप्त की। तो ऐसे में आपको पता है कि पत्र के प्रमुख दो ही प्रकार है ना, औपचारिक और अनौपचारिक पत्र करके। तो ऐसे में उसका तीन रूप से जो है पर या फिर तीन प्रकार से जो विभाजन है वह किया गया है। एक तो सामाजिक व पारिवारिक पत्र जो यहाँ पर अनौपचारिक पत्र के अंतर्गत आती है, वही औपचारिक पत्र के अंतर्गत फिर से दो विभाजन, एक तो सरकारी पत्र व शासकीय पत्र करके और एक क्या है पर व्यावहारिक व वाणिज्य पत्र करके। तो ऐसे में प्रमुख रूप से आपको क्या है सिलेबस के लिए यहाँ पर क्या है व्यावहारिक या व्यावसायिक पत्र ही है। तो उससे पहले हम किस तरह लास्ट सेशन में थोड़ा सा यहाँ पर पारिवारिक पत्र या सामाजिक पत्र के बारे में जानकारी हमने प्राप्त की थी। तो यहाँ पर आज जो है हम शासकीय व सरकारी पत्र के बारे में संक्षिप्त में जानकारी प्राप्त करके आगे जो है वाणिज्य व व्यावसायिक पत्र के बारे में देखेंगे। केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार के विभिन्न कार्यालयों में अनेक स्तरों पर पत्राचार होता है। यह सरकारी पत्राचार के नाम से भी जाना जाता है। देखिए, केंद्र सरकार से लेकर मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट से लेकर यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट के बीच में या फिर क्या है उन्हीं के बहुत सारे कार्यालयों में मतलब दफ्तरों में या फिर ऑफिस में जो है क्या होता है पत्राचार होता है अनेक स्तरों पर, मतलब निम्न स्तर से लेकर क्या है यहाँ पर उच्च स्तर तक जो है यहाँ पर कुछ बातचीत करनी है या फिर कुछ कामकाज करनी है तो पत्रों की आवश्यकता वहां पर पड़ती है। तो उसी पत्राचार को यहाँ पर क्या है सरकारी पत्र व शासकीय पत्र जो है कहते हैं। शासन के विविध विभाग एक दूसरे के संपर्क में रहने के लिए सरकारी PATHR VYAVAHAR आवश्यक है। इसके अलावा सरकार को प्रतिष्ठान, संस्थानों, व्यावसायिक प्रतिष्ठान और जनता से संपर्क बनाए रखना पड़ता है। इसके लिए भी PATHR VYAVAHAR आवश्यक है। देखिए, एक तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शासन के विविध विभाग एक दूसरे के संपर्क में रहने के लिए, शासन के क्या है अलग-अलग विभाग रहते हैं तो एक दूसरे के संपर्क में रहने के लिए और क्या है उसके साथ-साथ यहाँ पर अलग प्रतिष्ठानों, अलग-अलग प्रतिष्ठानों या फिर संस्थानों या फिर उसके साथ-साथ कुछ व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के लिए भी जो है मतलब उनके बीच में भी, मतलब सरकार और व्यावसायिक प्रतिष्ठान के बीच में भी, या फिर चाहे एक व्यक्ति भी जो है पर सरकार के किसी कार्यालय को यहाँ पर कुछ पत्र जो है पर लिखे। तो जो भी सरकार या शासन के लिए पत्र लिखा जाता है, फिर उनसे जो भी पत्र यहाँ पर दूसरों को मतलब यहाँ पर प्रतिष्ठानों को या फिर आपस में कार्यालयों में, सरकारी कार्यालयों में या फिर विभिन्न मंत्रालयों के बीच में जो यहाँ पर PATHR VYAVAHAR होता है वही जो है सरकारी PATHR VYAVAHAR है। तो इस तरह यहाँ पर इतने सारी जगहों में जो है पर सरकार में या फिर शासन में PATHR VYAVAHAR की आवश्यकता जो है पड़ती है। ऐसे विभिन्न कार्यों के लिए सरकार को भिन्न भिन्न प्रकार के पत्रों का आश्रय लेना पड़ता है। देखिए यहाँ पर क्या है, एक दूसरे के संपर्क में रहने के लिए जो बड़े बड़े प्रतिष्ठान रहते हैं, क्या है यहाँ पर बड़े बड़े प्रतिष्ठान मतलब यहाँ पर हम एडेड जो हम कहते हैं, या फिर उसके साथ साथ और भी जो है यहाँ पर सरकारी, गैर सरकारी, सह सरकारी जो भी कार्यालय होते हैं, तो उनके बीच में कुछ कामकाज के लिए फिर उनको आपस में संपर्क में रहने के लिए क्या होता है, PATHR VYAVAHAR की आवश्यकता जो है विभिन्न कार्यों के लिए जो है पड़ता है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि पत्र का पूर्व रूप आलेखन मसौदा तैयार करना होता है, जिसे तत्संबंधी अधिकारी से अनुमोदित कराकर पत्र के रूप में उनके प्रापक के पास भेजा जाता है। सरकारी पत्रों को मुख्य रूप से निम्नलिखित वर्गों में रखा गया। देखिए, एक तो वो सीधा पत्र नहीं लिखते, पहले क्या करते हैं उसका आलेखन या फिर मसौदा जो है तैयार करना पड़ता है। एक सरकारी दफ्तर में पहले क्या करता है, जो भी क्लर्क रहता है, लिपिक रहता है, वो क्या करता है, एक मसौदा मतलब ड्राफ्ट जो है वह तैयार करता है। फिर उसे तत्संबंधी मतलब उससे संबंधित अधिकारी जो भी हायर ऑफिसर रहता है, अधिकारी रहता है, तो उससे जो है पर अनुमोदन उसे लेना पड़ता है। मतलब हाँ ऐसे ही जो है सब कुछ ठीक है, इसे और कुछ इसमें जोड़ना है या फिर घटाना है, जो भी हो वह बताएंगे, सलाह मशवरा देंगे, उसके अनुसार पर आखिर में जो है उसको पत्र के रूप में जो है लिखकर बाद में जिसको भी पत्र प्रापक मतलब क्या है, जिसको भी पत्र भेजना होता है उसे भेजा जाता है। तो ऐसे में सरकारी पत्र के प्रमुख भाग या फिर जो भेद है यहाँ पर हम देख सकते हैं। देखिए, सामान्य सरकारी पत्र मतलब ऑर्डिनरी ऑफिशियल लेटर, जो सामान्य रूप से सरकार में PATHR VYAVAHAR होता है, शासन में PATHR VYAVAHAR होता है, तो वो सामान्य सरकारी पत्र जो है कहलाएगा। वही परिपत्र मतलब सर्कुलर लेटर, इसे हम क्या है व्यावसायिक पत्र के अंतर्गत भी देख सकते हैं। नेक्स्ट कार्यालय ज्ञापन मतलब ऑफिस मेमोरेंडम, ज्ञापन मतलब मेमोरेंडम। फिर कार्यालय आदेश मतलब कुछ आदेश देते हुए क्या है पर जो PATHR VYAVAHAR होता है तो ऑफिस ऑर्डर, कार्यालयीय आदेश। तो अशासकीय पत्र या अनौपचारिक ज्ञापन मतलब अनऑफिशियल लेटर, अशासकीय पत्र या फिर क्या है यहाँ पर अनौपचारिक ज्ञापन करके यहाँ पर जो अनऑफिशियली कुछ लेटर जो है कभी कभार सरकार से भेजा जाता है तो वह अनऑफिशियल लेटर जो है कहलाएगा। नेक्स्ट देखिए अनुस्मारक मतलब रिमाइंडर और अर्ध सरकारी पत्र डेमी ऑफिशियल लेटर या सेमी ऑफिशियल लेटर भी इसे कह सकते हैं। पृष्ठांकन मतलब एंडोर्समेंट। नेक्स्ट अधिसूचना नोटिफिकेशन, संकल्प या फिर संस्था मतलब रिसोल्यूशन। नेक्स्ट प्रेस विज्ञप्ति या फिर प्रेस नोट।
तुरंत पत्र मतलब एक्सप्रेस लेटर, तार टेलीग्राम, कूट पत्र कोड लेटर, सूचनाएं, विज्ञापन, निविदा और नीलाम। देखिए सूचनाएं, कुछ नोटिस भी जो है यहाँ पर भेजा जा सकता है, या फिर कुछ विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट, या फिर कुछ निविदा मतलब टेंडर के लिए जो बुलाते हैं टेंडर के लिए, तो जो आप क्या है यहाँ पर आए दिन अपनी जो समाचार पत्र है उसमें देख सकते हैं, या फिर नीलाम मतलब ऑक्शन के लिए। तो इस सब के लिए जो है क्या करता है यहाँ पर सरकारी PATHR VYAVAHAR जो है होता है। तो इतने सभी एक भेद या फिर प्रकार जो है हम सरकारी पत्राचार के देख सकते हैं। इसे सिर्फ संक्षिप्त में मैंने यहाँ पर इसका परिचय जो है आपको आ, करवाया है, क्योंकि ये जो है आपके सिलेबस के लिए नहीं है। तो मेन आपके सिलेबस के लिए क्या है, वह है व्यावसायिक PATHR VYAVAHAR, मतलब वाणिज्य व व्यावसायिक PATHR VYAVAHAR. वाणिज्य अथवा व्यावसायिक पत्र व्यक्तिगत या सामाजिक पत्रों से भिन्न होते हैं। एक व्यापारी को माल खरीदने या भेजने के बारे में, माल को एक स्थान से दूसरे स्थान को भेजने के बारे में या अपने माल की बिक्री बढ़ाने, नए ग्राहक पाने के बारे में पत्र लिखने पड़ते हैं। मतलब क्या है यहाँ पर, एक व्यापारी जो है दूसरे व्यापारी को या फिर क्या है एक व्यापारी बड़े व्यापारी को या फिर बड़े बड़े प्रतिष्ठानों को, व्यावसायिक या वाणिज्य प्रतिष्ठानों को जो पत्र लिखता है वो ही जो है यहाँ पर व्यावसायिक व वाणिज्य पत्र कहलाता है। तो यहाँ पर किस किस संदर्भ में वह लिखता है, एक तो क्या है माल खरीदने या बेचने के बारे में, क्या है कोई माल जो है यहाँ पर खरीदना है या फिर बेचना है, या फिर माल को एक स्थान से दूसरे स्थान को भेजने में, मतलब अभी क्या है माल को एक स्थान से दूसरे स्थान भेजना पड़ेगा, या फिर क्या है माल की बिक्री बढ़ाने या फिर नए ग्राहक पाने के बारे में, माल की बिक्री मतलब बिक्री, उसे सेल करने के बारे में, या फिर नए ग्राहक को क्या है ग्राहकों को बढ़ाने के बारे में सोचने के लिए जो है पर PATHR VYAVAHAR जो है दो व्यापारियों के बीच में हो सकता है। तो इनके अलावा सरकारी और गैर सरकारी कार्यालयों तथा बैंक बीमा से अपने संबंधों का निर्वाह करने व्यापारी को पत्र लिखने पड़ते हैं। इसे छोड़कर व्यापारी को और किसको यहाँ पर पत्र लिखना पड़ेगा, ये तो क्या है बैंक और बीमा संबंधी, फिर उसके साथ साथ क्या है कोई सरकारी या गैर सरकारी जो दफ्तर रहते हैं उनको भी कभी कभार कामकाज के संदर्भ में क्या लिखना पड़ता है, पत्र यहाँ पर लिखना पड़ेगा। इसके साथ साथ एजेंटों की नियुक्ति, ऋण की वसूली, विज्ञापनों आदि अनेक कार्यों के लिए भी व्यापारी को पत्र की सहायता लेनी पड़ती है। और उसके साथ साथ क्या है अपने दुकान के लिए या फिर अपने प्रोडक्ट के लिए नए एजेंट को जो है पर उनको नियुक्ति करनी, मतलब एजेंट को जो है पर अपॉइंट करना है, या फिर ऋण की वसूली के लिए, या फिर ऋण मतलब यहाँ पर क्या है कर्ज, तो उसकी वसूली के लिए भी उससे संबंधित भी यहाँ पर पत्र जो है उसे कभी कभार लिखना पड़ता है, या फिर विज्ञापनों के लिए। तो विज्ञापन मतलब क्या है यहाँ पर? एडवर्टाइजमेंट। तो इस सबके लिए जो है सबसे संबंधित एक व्यापारी को पत्र जो है लिखना पड़ता है। तो व्यापारी को पत्रों की सहायता लेनी पड़ती है। तो आज व्यापार वाणिज्य के क्षेत्र में पत्र लेखन अनिवार्य बन गया थी। देखिए यहाँ पर आजकल जो है व्यापारी को एक पत्र जो है लिखना या फिर PATHR VYAVAHAR व्यावसायिक व वाणिज्यिक क्षेत्र में अनिवार्य ही बन चुका है। तो जैसे अगर क्या है आजकल हो तो क्या करते हैं, ईमेल जो भेजते हैं या फिर व्हाट्सएप में भी जो भी बातचीत होता है तो वो सभी भी जो है क्या है एक पत्र की तरह ही जो है वहां पर बातचीत जो है होती है। पहले वो तो क्या करते थे, ऐसे भी टेक्नोलॉजी नहीं थी तो पत्र में जो है यहाँ पर लिखा जाता था। आज भी ईमेल सभी उसमें भी जो भी आप लिख कर भेजते हो सभी वही है और क्या है, है ना। तो ऐसे में एक व्यापारी को मतलब बिजनेस करना है तो वहां पर बहुत सारे PATHR VYAVAHAR की जो आवश्यकता है फिर अनिवार्यता जो है पर होती है। तो अभी आपने ये तो समझ लिया व्यावसायिक व वाणिज्य PATHR VYAVAHAR मतलब क्या है, मतलब व्यवसाय से संबंधित, बिजनेस से संबंधित जो भी यहाँ पर एक व्यापारी को पत्र लिखना पड़ेगा। अभी किस किस कारणों में करके अभी हमने देखा, तो इन सभी कारणों से या फिर किसी एक कारण से भी जो है पर अगर उसे PATHR VYAVAHAR जो है करना पड़ेगा तो उसे ही व्यावसायिक व वाणिज्य पत्र जो है कहते हैं। देखिए व्यावसायिक पत्रों के प्रकार यहाँ पर है। अभी फिलहाल मैं यहाँ पर सिर्फ प्रकार क्या है बता रही हूँ, इसे डिटेल में हम क्या है आगे के सेशंस में देखते जाएंगे। तो बैंक संबंधी पत्र है, बीमा संबंधी पत्र है, पूछताछ संबंधी पत्र है, आदेश संबंधी पत्र है, परिपत्र है, एजेंसी संबंधी पत्र है और नौकरी संबंधी पत्र है। इसके साथ साथ शिकायती संबंधी पत्र भी होता है। तो अभी सिर्फ मैंने क्या है इनका परिचय आपसे करवाया है। तो ये सभी क्या है, कैसे वो सभी पत्र लिखा जाता है, सभी आगे के सेशन में आपको बताया जाएगा। तो अभी फिलहाल देखिए वाणिज्य अथवा व्यावसायिक पत्रों की विशेषता या फिर रूपरेखा, ये बहुत ही जरूरी है आप लोगों के लिए जानना। जो भी व्यावसायिक पत्र जो है रहता है या फिर वाणिज्य पत्र कहते हैं, तो इस सबकी एक रूपरेखा किस तरह होती है या फिर उसकी विशेषता आपको गुण करके पूछ सकते हैं, है ना, विशेषता करके पूछ सकते हैं, फिर गुण करके भी आपको पूछ सकते हैं। तो इन्हें याद रखना बहुत ही जरूरी है, यह आपको प्रश्न जो है पूछने की संभावना बहुत ज्यादा है। तो व्यापारिक पत्र लिखते समय बड़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। तो एक अच्छे वाणिज्य या व्यापारिक पत्र में निम्नलिखित गुण होना आवश्यक है। तो वो गुण कौन कौन से हैं? एक स्पष्टता है, यथार्थता है, संक्षिप्तता है, पूर्णता है, शालीनता है, मौलिकता है, प्रभावोत्पादकता है और ऐक्यता है। चलिए एक एक करके देखते जाएंगे। पहले आता है पर स्पष्टता। व्यापारिक पत्रों की भाषा स्पष्ट होनी चाहिए, क्लिष्ट अथवा साहित्यिक भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। एक तो जो भी हम बिजनेस लेटर लिखते हैं या फिर व्यवहारिक पत्र जो लिखते हैं उसकी भाषा स्पष्ट होना, क्लियर होना जो है बहुत ही जरूरी है, ताकि जो पढ़ेगा उसे समझ में तो आना चाहिए। इसके लिए फिर क्लिष्ट जो है शब्दों का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। कोई ऐसे डिफिकल्ट वर्ड्स की जो है हमें वहां पर प्रयोग नहीं करना चाहिए जिससे कि पढ़ने वाले को वह समझ में ही नहीं आए।
तो द्वयार्थक शब्दों या वाक्यों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और उसके साथ साथ द्वयार्थक मतलब क्या है, दो दो अर्थ वाले शब्द, दो दो अर्थ वाले शब्दों का भी प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। और उसके साथ साथ क्या है, हमें वाक्य को पूरा जो है यहाँ पर करना चाहिए। फिर इससे पत्र पाने वाले का मन शंका या दुविधा में होने की संभावना होगी। अगर क्या है, द्वयार्थक शब्दों का प्रयोग अगर क्या है, द्वयार्थक मतलब डबल मीनिंग, दो दो अर्थ वहां पर रहते हैं, तो ऐसे शब्दों का प्रयोग अगर पत्र में करेंगे, स्पेशली अगर बिजनेस लेटर में करेंगे, तो वहां पर जो भी पत्र प्राप्त करेगा उसे शंका हो सकती है। वो उसको आप पर भरोसा करना है ना, तभी जाकर क्या है एक बिजनेस जो है आपके साथ वहां करेगा या फिर आगे बढ़ सकता है। तो ऐसे में वहां पर उसको भरोसा आप पर होना और क्या है पत्र पढ़ते ही जो है उसको ऐसे लगे कि हाँ इसके साथ मैं यहाँ पर व्यवहार कर सकता हूँ करके, तो ऐसे भरोसा दिलाने जैसे ही जो है आपको पत्र यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो स्पष्टता रहना बहुत ही जरूरी है। तो नेक्स्ट यहाँ पर यथार्थता। व्यावसायिक पत्रों में मिथ्या के लिए स्थान नहीं होता। देखिए मिथ्या मतलब क्या है, झूठ। जो भी बिजनेस संबंधित जो भी हम यहाँ पर PATHR VYAVAHAR करते हैं, किसी भी सम, किसी भी रूप के हो, तो उसे यहाँ पर मिथ्या की आवश्यकता जो है बिल्कुल भी नहीं रहती है। मतलब किसी भी तरह की झूठ जो है वहां पर नहीं लिखना चाहिए। वाक्यों को तोड़ मरोड़ने का प्रयास करने से पत्र पाने वाले के मन में शंका पैदा होकर व्यापारी को हानि पहुंचती है। देखिए और उसके साथ साथ और क्या करना नहीं चाहिए, वाक्यों को तोड़ना मरोड़ना नहीं चाहिए। मतलब जो भी कहना है सीधा सीधा कहना है और स्पष्ट कहना है, सच जो है वहां पर लिखना है। झूठ कभी भी झूठ का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और कभी भी क्या है कुछ ऐसे वाक्यों को तोड़ मरोड़ कर वहां पर नहीं लिखना चाहिए कि जिससे उसको जो है आप पर शंका हो, तो इससे क्या है व्यापारी को हानि जो है पहुंच सकती है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर संक्षिप्तता। व्यावसायिक पत्र जितना संक्षिप्त होगा उतना ही उसका प्रभाव बढ़ेगा। अलंकारिक भाषा, व्यर्थ के शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। कुछ भी बढ़ा चढ़ाकर नहीं लिखना है। जो विषय रहता है उसे स्पष्ट और संक्षिप्त रूप से कहना चाहिए। देखिए यहाँ पर संक्षिप्तता मतलब क्या है, बहुत ही छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करना चाहिए। मतलब पत्र जो है, व्यावसायिक पत्र जो है बहुत ही संक्षिप्त होना चाहिए। मतलब जो काम का जो बात रहता है ना, सिर्फ उतना ही वहां पर लिखना है, उसे ज्यादा कुछ भी जो है यहाँ पर नहीं लिखना चाहिए, क्योंकि उससे आपका तो कोई पर्सनल जो है यहाँ पर रिश्ता तो नहीं रहता, कुछ बात तो नहीं होती कि जिससे आप लंबा चौड़ा जो है वहां पर लिखे, है ना। काम का जो भी बात है सिर्फ उतना ही वहां पर लिखना है। तो ऐसे में उसके साथ साथ अलंकारिक भाषा और व्यर्थ शब्दों का प्रयोग भी वहां पर नहीं करनी चाहिए। तो ऐसे में क्या है, बात को बढ़ा चढ़ा कर भी नहीं लिखना चाहिए। जो विषय रहता है, जो भी बात होती है उसे स्पष्ट लिखना है, बहुत ही क्लियर, स्पष्ट और बहुत ही संक्षिप्त रूप में उसे लिखना चाहिए। नेक्स्ट देखिए पूर्णता।
जिस विषय में पत्र लिखा जाता है उससे संबंधित सभी बातों का समावेश पत्रों में होना चाहिए। पत्र में अपूर्णता होने से व्यवहार में अनावश्यक समय तथा धन व्यय होता है। देखिए यहाँ पर एक तो क्या है, पूर्णता। अभी यहाँ पर बताया कि संक्षिप्त रहना चाहिए, पत्र जो है बहुत ही छोटा होना चाहिए, उसमें छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग यहाँ पर हमें करना चाहिए। तो ऐसे में ये नहीं कि जो है यहाँ पर हम आधे जो है पर पत्र लिख दे, मतलब बात को अधूरा ही वहां पर छोड़ दे, ऐसा नहीं है। पत्र अपने आप में पूर्ण होना चाहिए। जो भी विषय वहां पर लिखा जाता है उससे संबंधित सभी बातों को जो है उसका समावेश जो है उसमें होना बहुत ही जरूरी होता है। मतलब जो भी बात या फिर काम से संबंधित जो भी यहाँ पर विषय जो उसे कहना चाहते हैं वो पूर्ण होना चाहिए, संक्षिप्त भी होना चाहिए, उसके साथ साथ अपने आप में पूर्ण होना चाहिए। अपूर्णता अगर उसमें होगी तो व्यवहार में अनावश्यक क्या है पर समय तथा धन व्यय हो सकता है। इसीलिए संक्षिप्त भी होना है, इसीलिए कहते हैं ज्यादा कुछ भी वहां पर नहीं लिखना चाहिए, जो काम रहता है सिर्फ उतना ही जो है लिखकर पत्र जो है भेजना चाहिए। तो संक्षिप्त और अपने आप में पूर्ण, मतलब विषय की पूर्णता भी उसमें रहना बहुत ही जरूरी है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर शालीनता। वाणिज्य व व्यावसायिक पत्र की भाषा विनम्र, शिष्ट तथा सौजन्यपूर्ण होनी चाहिए। शिष्ट तथा संयमपूर्ण भाषा में लिखा गया पत्र असंतुष्ट ग्राहकों को भी शांत कर देता है। देखिए यहाँ पर वाणिज्य अथवा व्यावसायिक पत्र में क्या करना चाहिए, भाषा बहुत ही विनम्र और शिष्ट होना और सौजन्यपूर्ण होना बहुत ही जरूरी है। मतलब क्या है यहाँ पर किसी तरह की जो है यहाँ पर अवाच्य शब्दों का प्रयोग आपको वहां पर नहीं करना चाहिए। तो ऐसे में क्या है, बहुत ही विनम्र रूप से अगर शिष्टता भरी और सौजन्यपूर्ण शब्दों का प्रयोग अगर आप करेंगे तो वहां पर क्या हो सकता है, अगर कुछ विषय से जो है असंतुष्ट ग्राहक हो तो वो भी जो है यहाँ पर शांत हो जाता है। फिर अत्यंत विनम्र या दासतापूर्ण पत्र नहीं लिखना चाहिए। ठीक है, अभी बताया कि क्या है, बहुत ही शिष्ट भाषा का प्रयोग करना चाहिए, है ना, एक स्टैंडर्ड LANGUAGE जो रहता है उसका प्रयोग यहाँ पर करना चाहिए। और उसके साथ साथ ऐसे नहीं लिखना चाहिए कि जो हम रोजमर्रा की जिंदगी में कैसे यहाँ पर बोलते हैं सबके साथ ऐसे नहीं बोलना चाहिए। तो एक क्या है, बहुत ही शिष्ट और सभ्यतापूर्ण शब्दों का प्रयोग या फिर भाषा का प्रयोग हमें वहां पर करना चाहिए। मतलब इसका मतलब ये नहीं कि विनम्रता का अर्थ दासतापूर्ण पत्र, मानो आप उसके दास हो ऐसे पत्र भी आपको नहीं लिखना चाहिए। तो इसके साथ यहाँ पर देखिए व्यापारी को अपने आत्मसम्मान का भी ध्यान रखना चाहिए, विनम्र भी उसे होना चाहिए, क्या है यहाँ पर, मगर अपनी भी आत्मसम्मान का ख्याल उसे रखना चाहिए। नेक्स्ट है मौलिकता। पत्र पढ़ने वाले पर सबसे अधिक प्रभाव पत्र की मौलिकता का पड़ता है। पत्र में पुराने घिसे पिटे वाक्यों का प्रयोग नहीं करना चाहिए और बातों को दोहराना नहीं चाहिए। देखिए मौलिकता रहनी चाहिए, कैसे कि पत्र पढ़ने वाले पर सबसे अधिक प्रभाव जो है किसका पड़ता है, मौलिकता का। तो ऐसे में घिसे पिटे वाक्यों का या फिर बातों को दोहराना जो है नहीं चाहिए। नेक्स्ट है प्रभाव उत्पादकता।
पत्र के पढ़ते ही ग्राहक के मन पर प्रभाव पैदा होकर व्यापारी के प्रति विश्वास पैदा होना चाहिए, इसलिए पत्र स्पष्ट, सुंदर तथा आकर्षक होना चाहिए। प्रभाव उत्पादकता मतलब क्या है, पत्र जो है पढ़ते ही आपका जो प्रभाव है या फिर पत्र का जो प्रभाव है पढ़ने वाले पर पड़ना चाहिए। अगर उस पत्र का इफेक्ट उस पर पड़ेगा, मतलब कैसे वो अप्रोच जो करेंगे, तो उसका अगर क्या है वहाँ इफेक्ट पड़ेगा तभी जो है वहां पर एक व्यवहार जो है हो सकता है। तो वही बात यहाँ पर कहा गया कि पत्र के पढ़ते ही ग्राहक के मन पर जो है प्रभाव पैदा करे, एक इफेक्ट जो है उसका पड़े, तो ऐसे व्यापारी के प्रति विश्वास जो है पैदा होनी चाहिए। जब आपके लिखे पत्र का जो प्रभाव उस पर पड़ेगा तभी तो वो आप पर विश्वास करेगा। जब वह आप पर विश्वास करेगा तभी जो है वहां पर एक संबंध जो है मतलब व्यावहारिक संबंध जो है बढ़ेगा। तो इसलिए पत्र स्पष्ट लिखना चाहिए और सुंदर और उसके साथ साथ आकर्षक भी पत्र होना चाहिए। फिर ऐक्यता, व्यापारिक पत्र श्रृंखलाबद्ध होना चाहिए। पत्र में एक के बाद दूसरा विचार स्वाभाविक ढंग से आना चाहिए। प्रत्येक विचार तर्कपूर्ण तथा दूसरे से संबंधित होना चाहिए। देखिए ऐक्यता मतलब विषय में ऐक्यता होना बहुत ही जरूरी है। एक पत्र में जो भी यहाँ पर आप विषय लिखते हो, जो भी वहां पर बात जो है लिखते हो, उसमें ऐक्यता होना जो है बहुत ही जरूरी है। ऐक्यता मतलब एकता होना बहुत ही जरूरी है। तो ऐसे में व्यापारिक पत्र जो है वह श्रृंखलाबद्ध होना चाहिए। श्रृंखलाबद्ध मतलब पत्र में एक के बाद एक जो भी विचार है वो बहुत ही स्वाभाविक ढंग से आना चाहिए। ऑर्डर वाइज रहना चाहिए, जो भी कहना चाहिए, जो भी वहां पर लिखना है वह ऑर्डर वाइज जो है पहले क्या लिखना है उसके बाद क्या लिखना है, वो बहुत ही स्वाभाविक रूप से जो है क्या है होना चाहिए। फिर उसके बाद प्रत्येक विचार तर्कपूर्ण होना चाहिए और जो भी वहां पर बात आप करते हो वो तर्कपूर्ण और उसके साथ साथ एक दूसरे से संबंधित जो है होना चाहिए। अभी ऊपर की लाइन में लिख लिखा, फिर दूसरी लाइन में जो बात आप लिख रहे हो दोनों में संबंध ही नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये सभी जो है यहाँ पर क्या है एक व्यापारिक या व्यावसायिक पत्र के अच्छे लक्षण, गुण या फिर विशेषताएं जो है। अगर इन सबको अगर आप ध्यान में रखेंगे तो अच्छे से पत्र जो है आप लिख पाएंगे। तो व्यावसायिक पत्र के प्रमुख भाग, वो लक्षण, विशेषता या फिर गुण हुआ। अभी ये भाग है, मतलब क्या क्या भाग जो है एक पत्र में होना चाहिए। देखिए यहाँ पर प्रेषक मतलब क्या है, फ्रॉम सेवा में मतलब टू, फिर अभिवादन और फिर प्रारंभ। अभिवादन वहां पर क्या करेंगे, माननीय महोदय या फिर माननीय महोदय। फिर प्रारंभ, विषय, उपसंहार लिखना बहुत ही जरूरी होता है। और अंतिम प्रशंसात्मक भाग और हस्ताक्षर और पद, फिर संलग्न और प्रेषित, फिर पुनश्च जो है होता है। चलिए एक एक करके देखेंगे। एक तो पहला है प्रेषक। पत्र भेजने वाला व्यक्ति हो तो उसे अपना नाम और पता बाईं ओर लिखना चाहिए। अगर कोई व्यापारिक संस्था या प्रतिष्ठान द्वारा पत्र लिखा जाए तो प्रतिष्ठान का नाम बीचों बीच और पद दाईं ओर देना चाहिए। देखिए अगर पत्र लिखने वाला ये सिर्फ एक व्यक्ति है, मतलब सब फ्रॉम अगर जो कहे तो क्या है, उसका अपना नाम और पता जो है पत्र की बाईं तरफ रहनी चाहिए और उसे वहीं पर लिखना चाहिए। और अगर वही कोई व्यापारिक संस्था या प्रतिष्ठान है तो उसका जो नाम है वह पत्र के बीच में रहना चाहिए। और आप देख सकते हैं कि पते के नीचे दाईं ओर पत्र भेजने की तारीख लिखी जानी चाहिए। मतलब तारीख मतलब क्या है, डेट भी लिखना बहुत ही जरूरी है और दाईं ओर जो है पर लिखना है। नेक्स्ट सेवा में मतलब टू, जिसको पत्र भेजा जाता है उसका नाम और पता लिखना चाहिए। वहां पर क्या करना चाहिए सेवा में, जिसको हम पत्र भेज रहे हैं उसका नाम और पता या फिर पद हो तो उसे भी लिखना चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर अभिवादन। देखिए व्यापारिक पत्रों में अभिवादन सूचक शब्दों का प्रयोग अनिवार्य है। अभिवादन के लिए प्रिय महोदय, प्रिय महाशय अथवा केवल महोदय या महाशय का प्रयोग करना चाहिए। स्त्रियों के लिए महोदया का प्रयोग करना चाहिए या फिर वही शब्द प्रचलित है। देखिए अभी क्या है, अभिवादन बहुत ही जरूरी है, स्पेशली बिजनेस लेटर में। तो ऐसे में क्या है, उन्हें गौरव जो है यहाँ पर देते हुए, बहुत ही गौरव देते हुए प्रिय महोदय या फिर माननीय महोदय, माननीय या फिर सिर्फ महोदय भी यहाँ पर लिख सकते हैं। अगर वही स्त्री है तो क्या है, उसके लिए महोदया का प्रयोग जो है करना चाहिए। नेक्स्ट आता है प्रारंभ, विषय और उपसंहार। तो वहां पर क्या लिखेंगे, पत्र का प्रारंभ आकर्षक होना चाहिए। दूसरे परिच्छेद में पत्र का विषय प्रस्तुत करना चाहिए। यदि पत्र का विषय अधिक हो तो आवश्यकता के अनुसार दो तीन परिच्छेदों में उसे लिखना चाहिए। पत्र के अंत में धन्यवाद या ज्ञापन के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। देखिए अभी यहाँ पर पहले पत्र का प्रारंभ मतलब जो भी विषय वहां पर लिखना होता है ना उसे यहाँ पर लिखना है। तो पत्र के प्रारंभ में आ, वो जो भी हो वह एक तो आकर्षक होना बहुत ही जरूरी है और दूसरे परिच्छेद में पत्र का विषय प्रस्तुत करना चाहिए। फिर यदि पत्र का विषय अधिक होता, अगर जो भी विषय जो है अगर आप क्या है ज्यादा वहां पर कहने के लिए है तो दो तीन परिच्छेदों में भी आप लिख सकते हैं, मगर सिर्फ जरूरी पड़ने पर। और अंत में मतलब एक बार पत्र लिखकर होने के बाद जो है धन्यवाद करके भी वहां पर लिखना चाहिए। नेक्स्ट देखिए पर अंतिम प्रशंसनात्मक भाग। पत्र के विषय संबंधी हिस्से के बाद अंत में दाई और प्रशंसनात्मक शब्द लिखना चाहिए। साधारणतया वाणिज्य व्यावसायिक पत्र में भवदीय का प्रयोग करना चाहिए। दोनों पक्षों की घनिष्ठता के आधार पर आपका विश्वासी, आपका शुभचिंतक, आपका विनीत आदि शब्दों का भी प्रयोग इसमें होता है। अगर एक बार आप पत्र की जो भी विषय है पूर्ण रूप से लिख देते हैं तो ज्यादातर वो एक ही अनुच्छेद में रहता है। कभी कभार ही जो आवश्यकता पड़ती है बात ज्यादा होने पर कि वहां पर दो परिच्छेद हो जाते हैं, तो ऐसे में वहां पर धन्यवाद लिखेंगे। वही दाईं तरफ आपको प्रशंसनात्मक शब्द जो है लिखना बहुत ही जरूरी है। ज्यादातर यहाँ पर भवदीय शब्द का जो है प्रयोग होता है।
ज्यादातर क्या है, भवदीय मतलब यूअर्स फेथफुली करके जो यहाँ पर हम लिखते हैं तो वो शब्द का प्रयोग जो है होता है। मगर अगर दोनों के बीच में घनिष्ठ संबंध है, मतलब बहुत ही सालों से यहाँ पर क्या है वहाँ व्यापार व्यवहार जो है करते आ रहे हैं, तो ऐसे में या फिर बहुत ही पुराने ग्राहक है, तो दोनों के बीच में एक आत्मीयता है, तब जाकर जो है यहाँ पर आपका शुभचिंतक, आपका विनीत या फिर आपका विश्वासी करके भी प्रयोग कर सकते हैं। ज्यादातर जनरली जो है भवदीय शब्द का ही प्रयोग होता है। नेक्स्ट है हस्ताक्षर और पद। मतलब हस्ताक्षर मतलब क्या है, साइन। पत्र लिखने वाले को हस्ताक्षर स्वयं करना चाहिए, टाइप किए या रबर की मोहर से नहीं। हस्ताक्षरकर्ता का नाम हस्ताक्षर के नीचे कोष्टक में लिखना चाहिए। देखिए अभी पत्र लिखने वाले को क्या करना चाहिए, जब वह अंतिम प्रशंसनात्मक जो भी यहाँ पर शब्द लिखता है, चाहे यहाँ पर भवदीय हो या फिर आपका विश्वासी करके हो, तो उसके नीचे क्या करना चाहिए, उसे हस्ताक्षर स्वयं जो है करना चाहिए, उसके नीचे साइन जो है करना चाहिए, ना ही टाइप किया हुआ या फिर ना ही रबर स्टैंप वहां पर लगाए। मोहर वहां लगा सकते हैं मगर साइन खुद जो है उसे करना बहुत ही जरूरी है। तो हस्ताक्षर कर्ता का या पर हस्ताक्षर के नीचे कोष्टक में जो है उसका जो पद है वह भी लिखना बहुत ही जरूरी है, मतलब कौन से पोस्ट पर है वो लिखना बहुत ही जरूरी है। फिर यदि हस्त और उसके साथ साथ एक एक बार जो है नाम भी वहां पर पूर्ण रूप से लिखा जाता है। तो ऐसे में यदि हस्ताक्षरकर्ता दूसरे सज्जन के दायित्व पर पत्र लिख रहा है तो उसे कृत्य या वास्ते शब्द का प्रयोग करना चाहिए। मतलब जो भी पत्र वहां पर लिख रहा है वो किसी और की तरफ से लिख रहा है, मतलब खुद उसे बात नहीं कहना है, दूसरों की कही बात को मतलब दूसरे जो है उसे लिखवा रहे हैं तो उसे यहाँ पर क्या करना चाहिए, कृत्य या वास्ते का प्रयोग जो है करना चाहिए। तो इसे कर कर बाद में यहाँ पर साइन जो है करना है। तो हस्ताक्षर के नीचे पद देना चाहिए, जैसे व्यवस्थापक, भागीदार या प्रबंधक करके। फिर आगे क्या करना चाहिए उसे, क्या है, व्यवस्थापक, भागीदार या प्रबंधक। भागीदार मतलब पार्टनर, व्यवस्थापक या फिर प्रबंधक या फिर मैनेजर है, जो भी है, तो उसका पद का नाम भी वहां पर लिखना बहुत ही जरूरी होता है। एग्जाम्पल भवदीय करके आप लिखते हो, फिर उसके नीचे व्यवस्थापक या फिर प्रबंधक करके फिर वहां पर सील और सिग्नेचर जो है आएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर संलग्न या प्रेषित। पत्र के साथ अगर कोई आवश्यक कागजात, चेक आदि रखा गया है तो उसका यहाँ पर संलग्न जो है उसमें लिखना चाहिए, मतलब प्रेषित जो है करना चाहिए। तो क्या है यहाँ पर प्रेषिति या फिर क्या है संलग्न? देखिए कभी कभार सिर्फ पत्र ही नहीं भेजते, उसके साथ साथ कभी कुछ आवश्यक कागजात या चेक भी जो है वहां पर भेजा जाता है, तो उसको जो है पत्र में भी वहां पर पहले मेंशन करते हैं। अभी सब कुछ हो गया, क्या है, धन्यवाद हुआ, उसके बाद भवदीय करके प्रबंधक मैनेजर के उसका सील और साइन हुआ, फिर इस तरफ उसे क्या करना चाहिए, कुछ कागजात अगर भेज रहे तो वहां पर वहां पर संलग्न करके या फिर प्रेषित करके क्या भेज रहे। एग्जाम्पल क्या है, माल के जो भी यहाँ पर संबंधित पैसे या फिर चेक जो है भेज रहे तो चेक जो है भेजा गया है इसके साथ करके।
ताकि अगर वो कहीं छूट भी गया, अगर उसी के साथ अटैच रहता है, अगर छूट भी गया तो उसे भी वहां मिले करके, मतलब उसकी जानकारी उसे जो है रहे करके। नेक्स्ट है यहाँ पर पुनश्च। पत्र समाप्त होने के बाद यदि किसी आवश्यक बात को सूचित करना हो तो पुनश्च या पुनः लिखकर उस बात की सूचना देनी चाहिए। यह पत्र का अंश होने के कारण इसके बाद पत्र लेखक को अपना हस्ताक्षर कर देना चाहिए। देखिए क्या है पुनश्च मतलब, अभी एक बार पत्र लिख गया है तो लिखने के बाद, लिखकर होने के बाद कोई बात अगर वह भूल गया हो या फिर लास्ट में उसे याद आया कि हाँ इस बात को भी जोड़ना था, तो वहां पर क्या करेगा, लास्ट में पुनश्च करके या फिर कुछ जरूरी बात पर जो है, कुछ जरूरी बात पर फिर से उसे ध्यान दिलाना, मतलब लिखा भी है मतलब उस पर अमल करे, उसका ध्यान रखे करके अगर फिर से अगर कहना है तो पुनश्च करके या फिर पुनः करके लिख कर जो है उसकी बात को, मतलब जो भी बात वह दोहराना चाहिए या फिर क्या है नए से वहां जोड़ना चाहिए, उसे एक लाइन में वहां पर लिखना चाहिए। तो ये रहे व्यावसायिक व वाणिज्य पत्र के संबंधित कुछ जरूरी जानकारी। तो आगे के सेशन में व्यावसायिक पत्र के जो भी प्रकार है उनको हम एक एक करके देखते जाएंगे। धन्यवाद।